मैं कोई स्पीच नहीं देने वाला हूँ, मैं बहुत जुनियर हूँ, बहुत ही सीनियर लोग बैठे हैं, लेकिन इतना मैं कहूंगा कि लोग तंतर खत्रे में हैं, देश का लोग तंतर खत्रे में हैं, इनको ये लगता है कि ऐसे हम चला लेंगे, डंडे से चला लेंगे, ये देश किसी के बाप की जगीर नहीं है ये 140 करोड़ लोगों का देश है ये आजादी ये आजादी हमें शहीद आजम भगर सिंग राजगुरू सुखदेब मदनलाल धींगरा करतार सिंग सराबा चंदर शेकरा या जैसे हयारों योदाओं ने अपनी जवानी में अपनी जवानी में गले में फांसी के रसे लटका के ये आजादी हमें दिया है ये इनके किसी बाप दादे की जगीर नहीं है क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो इसको भी अंदर कर दो जो हस्पिताल बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं है हम वो पत्ते नहीं है जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहें इस समझते क्या है यह अर्विन केजरीबाल को अंदर कर दो हेमन सुरेन को अंदर कर दो इसके घार E.D. पेज दो इसके अगर इसकी M.P. शिप कैंसल कर दो इसका घार छीन लो अरे मालिक तुम हो इन घरों के मालिक तुम हो इन घरों की मालिक 140 कुरूड जनता है कोई पता नहीं किस घर में लोगों ने किस को पहुँचाना है ये गलत फहमी में हैं हकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है यूं कहने को तो मुर्गे के सर पे वी ताज होता है आज सुनीता जी आज कल्पना जी बैठे हैं सोनिया जी बैठे हैं मैं नमशकार करता हूं नमन करता हूं कि इन्होंने इतने दुख जेले इन्होंने क्या क्या नहीं देखा अपनी जिंदगी में आंधियां तुफान जेले लेकिन फिर भी इतने होसले वाले बैठे हैं और आपके साथ है आपका प्यार जो है सबसे बड़ी ऑक्सीजन हो आपका प्यार है ये तालियां ये तालियां किसी को ऐसे नहीं मिलती किसी को दिहारी देके मोधी मोधी करवाना बहुत इज़ी है जब कोई दिल से बोलता है ना वो बात असर रखती है जब दिल से बोलता है ये देश के टुकड़े टुकड़े करना चाहते हैं जैसे राहूल जी कह रहे हैं ये देश को नफर्त की आंधी में लेके गए हुए ये ये सीए ये लेके आए मैं पार्लिमेंट में था मैं एमपी था तब मैंने का जी मुझे बोलने का मौका दीजिए कहते नहीं जी मैंने का जी तीस सेकंड कहते जी मैंने का जी तीस सेकंड कहते तीस सेकंड में क्या बोलोगे नहीं मैंने का जी बीस सेकंड कहते बीस मैंने का हा स्पीकर साव कहने लगे आपका समय शुरू होता है तो मैंने 20 सेकड में बोला मैंने कहा لمбे सफर को मीलों में मत बांट ये कौ्म को कبीलों में मत बांट ये एक बहता दर्या है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांट अर्विन केजरिवाल को तो गिरिफतार करोगे लेकिन उसकी सोच को कैसे गिरिफतार करोगे जो लाखों अर्विन केजरिवाल देश में पैदा हो चुके हैं उनको किस जेल में कैद करोगे अरविन केद्रिवार एक भ्यक्ति नहीं है अरविन केद्रिवार एक सोच का नाम है. इंडिया गठजोड एकठे हैं, सबकठे हैं, आज सभी के मेरे ख्याल में कही हो तो कैमरे भी काँपने लगए हूंगे, यह कठे कैसे बैठ गए? यह चाहते हैं हम कठे बैठें, कभी यह इदर से कभी इदर से कोई इवा, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ सब को कि आओ कठे हो जाएं और इन भिष्टाचारियों को कह दो बगवंत मान ने बोला था इन भिष्टाचारियों को कह दो कि जितने मर्जी कठे कर लो पैसे, हीरे, मोती, मगर ख्याल इतना रहे कफण पे जेव नहीं होती कोई पैसा साथ नहीं जाएगा लूट लो देश को कितना लूटना है गरीबों की बद्वाएं ना लो हर बात पे जूट चल रहा है हर बात पे जुमला चल रहा है जूट पे जूट जुमले पे जुमला अभी जुमले बनाने वाली फेक्टरियां चल रही है अभी आने वाले दिनों में आपके पास नए नए जुमले आएंगे यकीन मत करना मैंने तो पार्लियमेंट में बोल दिया था मैंने का जी पंद्रा लाग की रकम लिखता हूँ तो कलम रुक जाती है काले धन के बारे में सोचता हूँ तो स्याही सूक जाती है हर बात ही जुमला निकली मोदी जी अब तो ये भी शक है क्या चाये बनानी आती है मुझे लगता चाये भी नहीं बनानी आती होगी जिस किसम का जूट चल रहा है दोनों हाथ उपर खड़े करके दो नारे लगा दीजिए इनकलार बारत मता की वन दे बोले सोने हार बहुत भन्यवाद